Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्या होता है जब फिनाॅल की क्रिया अमोनिया से होती है। तो सबसे पहले फिनाॅल का फॉर्मूला लिख लेते हैं। ये बेंजीन रिंग और इस बेंजीन रिंग के ऊपर OH, ये हो गया फिनाॅल। फिनाॅल इस फिनाॅल की अभिक्रिया हमने अमोनिया के साथ कराई, मीन्स NH3, और इस NH3 को मैं लिख लेता हूँ HNH2 के रूप में। ये है अमोनिया, अमोनिया मैंने इसको लिख लिया है HNH2 के रूप में। जब अमोनिया के साथ में इसकी अभिक्रिया कराई जाती है ZnCl2, जो कि अनार्ध है, अनार्ध ZnCl2 की उपस्थिति में जब अमोनिया की अभिक्रिया फिनाॅल के साथ में कराई जाती है तब एनिलीन प्राप्त होता है, एनिलीन प्राप्त होता है और H2O release होता है। ये अभिक्रिया कैसे हुई होगी देखिए। अमोनिया NH3 होता है जिसको मैंने HNH2 के रूप में लिखा। यहाँ से एक H और यहाँ से OH, ये रिलीज़ हो जाएगा H2O के रूप में, और जो NH2 है वो सीधे जाकर इस पोजीशन पर जुड़ जाएगा, जिसकी वजह से हमें एनिलीन प्राप्त होगी। मुझे उम्मीद है आपको यह अभिक्रिया समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।